साथियो नमस्कार मैं राम प्रताप सिंग कुश्वाह और आप सुनने हैं ग्यान एंड नॉलिज का प्रोग्राम मन्थन और मन्थन तो मन्थन ही है आज का विचार आज का विचार तो सबसे बड़ा यही है कि भाई परोस का प्रभाव पूरे महले पढ़ता है तो अब हमारे पड़ोसी आज जो चर्चा होगी वो बहुत ही महत्पोंड है और पूरे विच्व के उस पर प्रभावडल नहीं है पूरे विच्व के खटना करम पर और बहुत ही इसके दूर गावी परणाम होगे परोसी देश बंगला देश अखंड भारत का हिस्सा तो भाई अब जब अखंड भारत का है और प्रभावित न करे भारत को तो ऐसा तो हो नहीं सकता है प्रोहाव का यही मतलब है कि आज का जो पूरा समाचार पत्र है वो पूरा का पूरा इसी समाचार से भरा है मैं दिखा रहा हूँ यह देखिए बंगला देश में हिंसा के बाद पी-एम हसीना का इस्तीफा भारत पहुंची उपद्वियों की सैना भी नहीं समाल सकी अच्छी दोस्त हसीना के बंगला देश छोड़ने से बढ़ेगी भारत की चिंता और यह देखिए से एक हसीना लोह मैला चार वड़ा लग आच्छित है क्योंकि भाई हम बंदेलखंड वासी हैं तो चर्चा तो बंदेलखंड से होती है तो और देखिए बंदेलखंड के पूज आचार जी आज यह न्यूजी लेंड फीजी और जाने आस्ट्रेलिया जाने कहां कहां बंदेलखंड की वासा को पहुंचा रहे हैं और हम अपने चैनल से अगर बुंदिल खंड की भासा ना पहुँचाएं कहीं भी, तो भी तो गलत है, तो इसी विश्व घटना क्रम्मे में हम आपको बता रहे हैं, एक कहावत है, मनुस्य बली नहीं होत है, समय होते बलवान, भील ने लूटी गोपिका, वई अरजुन वई बाण, बताईए, पूरा महा भारत का युद्ध एक युद्धा, अरजुन ने जीत लिया, लिकिन भीलनों से हार गए, अरजुन, तो वही हाल है कि आज पंद्रा साल से बंगला देश में हकूमत, और हकूमत करके बंगला देश को विश्व पटल पर इस्थापित करना, विश्षकर टेक्स्टाइल ऐसे हतकरदाओ दोगों में अग्रणी देशों में सामिल है आज, आर्थिक दृष्टी से संपन बनाने क एक पूरा प्रियास करतीया है, और आर्थिक वस्था आज बंगला देश की मतलब एक विक्सित देशों में स्रेश्ट पर पहुंच गई है, तो देखा जाए तो ये क्या आर्थिक दृष्टी से तक्ता पलट है, या सैनिक दृष्टी से सैनिक व्यू रचना की आधार पर जो बड़े देश हैं, जो अपना सैन अड़ा बनाना चाहते हैं दक्षन भारत पूरवी एसिया में, क्या उनकी ये तक्ता पलट की नीती है, इस पे मन्थन होना बहुत जरूरी है, और साथ ही साथ, देखे भाई, हमारा जो विसलेसन है, जो विवेचन है, वो उसमें राम स्री राम चरित मानस पावन गरंथ, के जो महनता है, जो महत्व है, उसका भी वर्णन मिलता है, ये ऐसा विवेचन आपको अन्नि गरंथों में नहीं मिलेगा, आप चाहे गीता पढ़ ले, चाहे आप वेद पढ़ ले, लेकिन फिर भी, क्यों, स्री राम चरित मानस में क्य कुर्णन है। उन्होंने प्रमानिक रूप से, बेवारिक रूप से, मोटिवेशनल रूप से हम मानुओं को पिलना दी है। कि कैसे संकट में पड़े स्राणा गत व्यक्ति को कैसे सराण दी जाये। उसी स्राण के प्रतुरूपक के रूप में बंगला देश की भूत पूर प्रधान मंतरी स्रीमती सेख हसीनाजी भारत आ गई हैं और काजियाबाद के पास हिंडन एयरवेस में उस्वरक्षित पहुँच गई हैं तो आप उसका भी वर्णन और उसका भी महत्व स्री राम चरित्मानस की प्रासंगिता से समझे हैं कि आज के दिन भी स्री राम चरित्मानस का एक एक मोटिवेशन कितना बड़ा प्रासंगित हैं क्योंकि हमारा चैनल विशेश कर प्राचीन गिन्थों की और वर्टमान की प्रासंगिता के सम्मूल को दर्साने का प्रयास करता है और विशेश कर प्रिकती के जागरन का भी एक विशेश मोटिव रखता है तो आईए इसी देश्टिकोंट से परचर्चा सुनी जाए बंगला देश में हुई इस अराजक्ता और तक्ता पलट का सीधा असर भारत की आर्थिक वस्था पर है और भारत की प्रासंगिक वस्था पर भी है इसके बहुत ही दूर कामी प्रणाम होगे और भारत को फविस्थ के लिए एक ये जगाने का भी काम है कि कम से कम अब जाग जाओ अब अपनी वस्था को ठीक कर लो अब जो समस्या हैं उनको विवस्थत रूप से कर लो और फविस्थ के लिए कमभीर हो जाओ ये भी एक मोटिवेशन है इस घटना से हाँ क्योंकि ये विदेशी ताक्तें कहीं भी कुछ कर सकती हैं और भारत में भारत को तो ये एक बहुत ही तीड़ी नज़र से देख रहे हैं जब से भारत की समरद्धी और भारत की संगठन सकती और रक्षा सकती में विकास हो रहा है या आप इनके चाटकार वने रहें इनकी हा मेहा करते रहें तो ये आपको अपना गुलाम की तरह मतलब करते रहेंगे उपयोग यूज अगर आप तीसरी सकती का नारा लगाएंगे तब तो फिर आपको फेस करना ही पड़ेगा सड्यन्द, जाल और कॉंस्प्रैसी इन सब का सामना करने के लिए आप तैयार हो जाएंगे इसलिए कहा जाता है कि अपनी यूजना पहले से नहीं बताना चाहिए किसी को भी यही महागुरु चाड़क के जिवी समझा गये हैं लेकिन फिर भी हमारे मानिवर प्रधान मंत्री जी कहीं न कहीं गलती कर ही बैठते हैं जैसे चार सो सीटों का लक्ष भी घोसित कर देना पहले से ये भी एक कहिंकार की सरणी में आ गया इसके परणाम देखना पड़ गए कि जो है वे पक्ष सक्री हो गया कि चार सो तो हम नहीं लेने देंगे हां तुम जीत जाओ तो मन्जूर हैं लेकिन चार सो नहीं हम लेने देंगे और वो अपनी इसी जीत को दिखिये हां कर रहे हैं कि हां हम चीत कए तो यह भी एक यह दूर दूर की पार्टियां भी सामिल हैं इस कार में हां खैर यह तो भाई अब राजनेतिक लड़ाईयां हैं चलना ही चाहिए लेकिन जो तीसरी सक्ति का नारा भारत ने दिया है उसका तो भाई अब आपको विरोध का सामना करना पड़ेगा और वही विरोध और वही आपका ध्यान भारत की एक भीषण और भेंकर समस्था के उपर ध्याना कर्शित कर रहा हूं जो भारत की सामाजिक विसमता के परचायक होती जा रही है और एक दिन ये भारत में बिद्रुह का रूप अवस्थ ले लेगी अगर ये इसी तरह रही और वही बंगलादेश मे हुआ कि उस समस्थ छोटी सी चिंगारी को विरोधी तत्यों ने पकड़ के और भीषणता प्रदान करती बज यही भारत में होगा आरक्षण मुद्दा देखिए इससे भारत को बहुत बड़े दूर के संदेश लेना चाहिए जो वहाँ चात्र आरक्षण का विद्रुह ह है आर्थिक कुछ है तो हमने बता दिया वर्ड इस तर पर अब आर्थिक स्थिति में तो भाई आप जानते हो कि सबसे ज्यादा हित अगर किसी के दुनिया में हैं तो आज अमेरिका के हैं और यह सारा खेल उसी में क्योंकि एक चुनी गई सब्ता लोक तंत्रात्मक सब्ता को इस तरह से समापन कर दिया जाए और अमेरिका चुप रहे और यह कहें कि हाँ चलो अब जो अंतरिम सरकार बन नहीं है उसका हम वेलकम करते हैं तो इसका मतलब सब खेल अमेरिका का है चीन इनको बदनाम करना बेकार है और पाकिस्तान के इतने बुते की बात नहीं है कि हाँ यह तो उपद्रवी तत्य तो हो सकते है वह तो नहीं कहां जा सकता वह तो अलग चीज है तो बहई पाकिस्तान का अंग तो पहले से ही रहा है और इसमें क्या दुर आ है तो पाकिस्तान के लोग तो भहां होंगे जी हा अन् से एक बुजीबर रहमान- जी की मूर्ती पर जो हो आक्रोस निकला जन्ता का वह आक्रोस आरक्षण का आक्रोस नहीं वह दूसरी दाजनीतिक विजया धारा का अक्रोस नहीं है अ控 आधी यतु कि यह तो इस्पश्ट हो ही जाता है जैसे कि अपरदी जब किसी की हत्या करता है तो जो वार करता है उससे उसका द्रिष्टिकॉन मालूम पढ़ जाता है कि इसके मन की भावना क्या है तो वहाँ बंग बंदू से बजबर हमान जी की मूर्ती पर हमला वो एक विचार सारा काहला है अब प्रशने यह है कि भारत को इससे क्या प्रेड़ना लेना चाहि देखिए भारत में भी आरक्षन की बहुत जटिल समस्या चल लेए बहुत जटिल और आप यह समझे कि उसका भी कोई निराकंड नहीं हो रहा है यह मानने सरवोच चिनयाले जी ने चार साल पहले आरक्षन पर दूसरा निर्ने दिया था अब वो निर्ने स्वेम ही अपना बदल दिया तो यह अगर ऐसी तरह से वहाँ भी अधालतों की निर्ने हुए और वो सरकार को फेस करना पड़ जो बाननी अधालतें तो अपने निर्ने की द्रिख्ट से निर्ने करती है और अपने निर्ने को भी बदल देती है भाई यहीः बिचогलत बात है क्या वह जो च जट साइवान बैठे हैं माननी नियाजीज महोदे तो क्या उनको दूसरी तनखाय मिल लही हैं सारे साथ से तभी संक्लिट करके निरने करना चाहिए यह तो जनता में भरम पैदा हो रहा है और माननी सर्वोच नियाले का जो महत्व है और जो विश्वास है और जो मतलब एक तरह से आस्था है उसमें कमी आ रही है। देश के लोगों में और इसका प्रभाव सरकार को जहिलना पड़ेगा इसका प्रभावी सरकार को जहिलना पड़ता है। शांती वस्था और प्रसासनेक वस्था सरकार का जुम्मा है, यही तो बंगला देश में हुआ, तो आरक्षण की जो समस्या है वो बहुत कम भी रहे, देखिए प्रारम से ही आरक्षण से देखिए इस देश में पांच-छे विचारदारा हैं इस समय, एक तुस्थावन सात विचारदारा हैं होता ही, सातों विचारदाराओं की लोग आरक्षण चाहरे हैं, कुछ लोग आरक्षण से नाराज हैं, बहुत नाराज हैं, वो तो आप ये समझेए कि सवर्णों के बच्चे विदेश चले आते हैं, विदेशों में अपना पेट के लिए रोजी रो जी का मंदिर बना तो वहां 25 पुजारी एक तरह से न्युक्त हो गए तो 25 ब्रह्मन हो गए लेकिन यह बताओ छत्रियों के लिए कौन सा रोजगार है कहीं रोजगार हैं उनके लड़के आवारा हो रहे हैं बेरोजगार हो रहे हैं कोई रोजगार नहीं उनके लिए वो तो भाई कहीं ऐसा भी नहीं है कि नहीं सेना में उनका रेजर्वेशन है या पुलिस में रेजर्वेशन है या गार्ड में रेजर्वेशन है गार्ड में भी रेजर्वेशन नहीं उनका तो भाई उनके लिए सरकार क्या कर रही है तो वो एक तरह से अक्रोस में हैं तभी से हा आरक्षण की नीत का वो विरोध करते हैं लेकिन वो समझदार है इसलिए विरोध कम है अब फिर अब आ गए OBC भी संतुष्ट नहीं है लगातार मांग करते हैं S.C.S.T. वाले भी संतुष्ट नहीं है कहीं कहीं किनी किनी राजियों मुस्लिम आरक्षण की आवाज उठने लगी तो धीरे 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 ये एक जो विरोध चला है यदि ये विरोध किसी विदेशी ताकत के हाथ में आ जाएगा जैसे भारत में BBC लंदन आदी विदेशी चैनल है इनको आप सुनिये ये बहुत स्वीट पाइजन भारत के समाद में पैदा कर रहे है बहुत ही स्वीट पाइजन देखो भई हमारा चैनल को अगर आपको सुनना है तो पहले एक चीज सुन लो कि कविरा खड़ा बजार में सब की मांगे खेर ना काहू से दोस्ती ना काहू से बैर चाए BBC लंदन हो और चाए अमेरिका हो हम छोड़ते नहीं किसी को हम यसार्थ बोलते है हाँ सुन लिजे साब इसमें हमने बता दिया कि अमेरिका ने तक्ता पलट करवाया है बंगला देश का बी-बी-सी लंदन ने बंगला देश में भी जहर घूला और भारत में भी जहर घूलता है इन सब को इसी में आनन्द आता है यह एक विशेश विचार धारा को बढ़ाते हैं यह आप नोट कर लो पूरी दुनिया में हाँ हम भाई आप देखिए कि अमेरिका के आज असी जगे इनके सेंटर बन गए हैं जो मतलब एक तरह से सैनिक अड़े असी देशों में आज की तारीक में लेकिन भारत के आसवास दक्षड एसिया में इनका एक भी अड़ा नहीं है और चार महीने पहले तो इनोंने बंगला वे उसमें इंटरफियर किया था और हर रोड़े डाले थे और ये भारत की भी रादनीच में रोड़े डालते हैं आप क्या समझते हैं भारत को अस्थिर देखना चाहते हैं और ये उसी का ये एक क्रम किया गया है उसी का ये एक भारत को कम्जोर करने का प्रयास किया गया ह इसको भाई भारत सरकार को भारत के विपक्ष को भारती जंता को अच्छी तरह इस पे विचार और मन्तन करना चाहिए अब भाई कुछ स्रादार्थी लोग भी भारत में आ सकते हैं अपनी जान बचाने के लिए क्योंकि वहाँ पर जो सनातन विचारधारा के लोग हैं उनके सामने भी भीशन समस्या आएगी और भारत को उन सब को स्वरक्षित करना भी एक बहुत ही मतलब भारत की उसल राजनीती की परिच्छा भी है जब भारत यूक्रेन से और विविन देशों से अपने भारतियों को स्वरक्षित निकाल के लाया है ऐसी बात नहीं है और यहाँ भी वो प्रयास जारी है लेकिन वहाँ तुभाई कुछ नागरिग भी है सनातनी उनकी भी स्वरक्षा करने के लिए भारत की बड़ी समस्या है और अब जो प्रश्ण आया कि मानने है प्रधान मंद्री पूर शेख हसीना जी भारत आई है तो इसका स्री रामचरित मानस में क्या प्रासंगिता है और वो क्या मौटिवेशन और पिल्णा देती है रामचरित मानस इस पर चलिए थोड़ा सा सुन लेते हैं सुन्दर पे तो आपका मन खुस हो जाएगा कि भारत की राजनीती सुरू से राम से ही राजनीती है दुनिया की राम से ही समाजिक क्वस्ता है प्रभुसरी रामजी से ही आर्थिक क्वस्ता है मैं तो कहता हूँ कि वाई प्रभु कह देना प्रभुसरी रामजी को उनको छोटा कर द ना है आप तो उनको सिर्फ राजा दसरत नंदन कहिए एक मानों के रूप में उनकी योगता उनकी कुशलता उनकी मुखरता उनके मानों को दिये गए मोटिवेशन कार उनको आप देखे जैसे भाई आपके समय आप भी किसी ने किसी को अपने जीवन में आइडियल मानते हों हर्थमान प्रधानमंत्री नरेन मुध्धी जी को मानते हैं कोई कहते है हैं पूर प्रधानमंत्री श continentरी मर्तिएंदरा गांडी जी को मानते हैं जिन्हों हमें बंगलादेश Kenya निर्माण में विसेष भूमका निवाई थी तो भारत के संबंद तो हमेशा से कांग्रेज ग प्रहू स्री राम जी के पास और सुघ्यू जी और सभी लोगंको रिसीप करने गए अभी हमारे सुरक्षा सलायकार स्री डोभाल साप गए थे मानने प्रधान मंतरी पूर प्रधान मंतरी बंगलादेश को रिसीब करने तो देखे क्या कहती है स्री रामचुरित मानत भेद हमार लैन सठ्यावा साख़ई बांध मोह असभावा किसी ने कहा कि बांध किलाओ भिविष्रण जी को हो सकता है कि सत्रु पक्ष का है कोई हमेहानी पहुचा दे तो भगवान कहते हैं कि नहीं जो सरनागत में आ गया है पहले उसका भे दूर करो और उसको विश्वास पैदा को कि वाकी सरन में आ गया है अब आगे सुनिये सुने प्रभु बचन ये हरस हनुमाना सरनागत बच्छल भगवाना प्रभु के बचन सुनकर हनुमान जी हर्चित हो गए भाई वो तो हो ही जाते हैं और मनी मन कहने लगे कि भगवान कैसे सरनागत वसल सरन में आई हुए पर पिता की भाती प्रेम करने वाले हैं अब जसे स्री डोफाल साब ने माननी प्रधान मंतरी जी को बताया होगा बिलकुल बताया होगा राजनीत समझे आप स्री राम चरितमानस से कितनी गूढ राजनीती है और कितनी प्रासंगिता है कि आज की तारीक पांच अगस्त दो हजार चौबीस तक उसकी प्रासंगिता इन तत्थों की किस तरह से तारकिक और विग्यानिक रूप से है और यथार्थ है इसको समझने कि आऊ सकता है कि राम स्री राम चरितमानस कितना बड़ा महान करन्थ है और कितना बड़ा मौटिवेशनल है प्रिड नात्मा का आज लाखों किताबें प्रिड मौटिवेशन की बिक रहे हैं बजारों में लेकिन वो भ्रम है सत्त को और जानिये यथार्थ को जानिये आईए सुनते हैं ये जो महान क्यान है राजनीतिका, कूटनीतिका प्रैक्टिकल लूप से जो भगवान प्रहु स्री राम जी और हन्मान जी प्रहु ने समझाया है अमवानों को ये दुनिया के किसी करंथ में आपको नहीं मिलेगा चाहे आप वेद रख लो चाहे आप महाभारत भी रख लो और चाहे आप गीता जी रख लो ये स्री राम जी क्योंकि राम जी का चर्थ है उसकी बराबरी कोई नी कर पाया तो क्या कह रहे हैं भगवान कि सरण में आए हुए को पिता की भाद प्रैम करने वाले हैं सरणा अगत कहूं भगवान प्रुबसरी राम जी फिर बोले जो मनुस अपने अहित और का अनुमान करके सरण में आई हुए का त्याग कर देते हैं वे पामर छुद रहें पाप में हैं उन्हें देखने की भी हानी है पाप लगता है मतलब मानने प्रधान मंतरी जी आई थी भारत और यदि उन्हें मना कर दिया जाता कि नहीं हम सरण नहीं दे पाएंगे तो भगवान कह रहे हैं कि आपको पाप लग जाता आप महा अपराधी हो जाते ही वो चाहे आप देख्तिकत अपने उपर ले लो चाहे पूरे देश के लिए ले लो यदि जैसे आपके घर में कोई आपके पर अपास सरण लेने आ जाए तो भगवाई आपका प्रतम धर्म है कि आप उसे सरण दें और उसके भगवान को दूर करें तो भगवाई इस दिश्टिकौन से भारत की जो संस्कृती है वो संस्कृती राम मेविलीन है राम से निकली है और राम जी स्री रामायन और राम चरित मानस में ये महान संदेश दे रहे हैं तो इस दिश्टिकौन से जो मानने प्रधान मंत्री पूर बंगला देश भारत में सरण लिये हुए हैं वो भाई स्रेश्टमकार है और चलिए आगे तो एक एक कदम पीपल के पत्ते की तरह राजनितिक इस्तितियां बदलती रहती हैं बंगला देश में भी भारत संपर्क में हैं ऐसा सरवदली मीटिंग भी हो गई है उसमें सभी पक्ष और विपक्ष के नेता सामिल हुए हैं कोई विरोधी या कोई अनरगल टिपणी किसी भी मान्यवर की नहीं आई है ये भारत के लिए एक बहुत बड़ा सुप संदेश है और भारत वास्तों में इस दिश्टी कौन में कभी भी अगर देखा जाए तो भारत का पक्ष और पक्ष और अन्य सभी एक आवाज में बुलते हैं ये दुनिया के लिए एक बहुत बड़ा संदेश है कि भारती एक सो चालिस करोड़ लोगों की आवाज एक है हम भारती है हम भारती हैं चैहिंद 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 चलिए हमारा आपको बलाग कैसा लगा अभारी वारता कैसी लगी कृपया पक्ष और पक्ष में अपने अपने समिक्षात्मत तरक दीजिए भारत और बंगलादेश बहुत ही उसी तरह से संबन्द हैं जैस तरह से कपड़े में जो डोरों से बनती है तो तब कपड़ा तयार होता है तो उसी तरह से टेक्स्टाइल के मामले में विशेश कर भारत और बंगलादेश कभी भी अलग नहीं हो सकते और पूरी दुनिया के कुछ कटाच लोग कुछ निम्नेक संक्रिन विचारधारा के लोग जो पूरी दुनिय में अपनी सुप्रमेसी चाहते हैं वो इस दोस्ती को नहीं देख पा रहे हैं और कूटनितिक रूप से अपनी विचारधारा या अपना लक्ष किसी को बताना बहुत बड़ी गलती है अगर मानने प्रधान मंत्री जी ने ये बार बार गुष्णा की है कि हम देश को तीसर सक्ती बनाएंगे उन्हें अपने मूँ से नहीं कहना चाहिए और अगर कहा है तो अब उसके लिए परिच्छा देना होगी भारत को बिकट परिच्छा और एक एक रोड़े आएंगे पूरी दुनिया के सामके से क्योंकि कोई भी बढ़ से हुए नहीं देखना चाहता यही परिच्छ परदा है और यह एक मानुई परिच्छ परदा है एक गाउं में जब दो पहलवान होते हैं तो पूरा गाउं पर जाता है तब फिर यह तो देश हैं यह तो बटेंगे ही इनको आप कहा ले जाओगे तो आप और देश के मतलब कमजोर करने की यह एक सरयंत रहे और इस सरयंत में भारत सरकार को बहुत ही दूरगामी और बहुत अच्छे निर्ने लेना चाहिए और सरकार ले भी रही है जिसके हमारी बहुजन समाद पार्टी की बेहन जी सुस्रे मायावती जी ने भी खोर खोर तारीफ की है और उन्होंने कहा है और पश्चम बंगाल क मुखमंत्री जी ने भी कहा है कि भारत सरकार जो निर्ने लेगी उस सब के अंसार हम देश की मजबूती के लिए देश के दूरगामी बहुयामी मतलब सक्ती बढ़ाने के उद्देश से हम वही निर्ने लेंगे ये बहुत अच्छा संदेश है चलिए हमारे चैनल को सब्क् में घटनाओं पर विवेचन सुनते रहिए बहुत बहुत धन्यवाद जय हिंद जय